Hi friends, online agriculture classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन एवं वंदन करता हूं। जैसा कि बिहार लोक सेवा आयोग का जो नोटिफिकेशन आउट हुआ है, इसमें योग्यता कंफर्म हो गई है, आयु सीमा भी कंफर्म हो गई है, पदों की संख्या तो पहले से ही कंफर्म थी, लेकिन अब बिल्कुल सटीक और जो क्लासिफिकेशन, जो वर्गीकृत है आपकी पदों की संख्या पूरा डिक्लेयर रूप से दे दिया गया है। ठीक है, अब तीसरी आपकी परीक्षा के पैटर्न, इसके पहले हमने एक ऑलरेडी वीडियो आपको सिलेबस के अधीन डाल दिया था। ठीक है, चलिए आज हम लोग पूरा इन सारी बातों पर चर्चा करते हैं। चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे आगामी जो भी नोटिफिकेशन आएगी सबसे पहले आप तक पहुंचने का कोशिश होगा। हमारे संस्थान के माध्यम से आपको B A O S D A O का कोर्स चालू कर दिया गया है। इसमें एडमिशन रजिस्ट्रेशन स्टार्टअप हो गया और इसमें लिमिटेड ऑफर के साथ दिया गया। ठीक है, इसमें संपूर्ण कोर्स आपको पढ़ाया जाएगा और इसकी वैलिडिटी परीक्षा एग्जामिनेशन तक रहेगी। ठीक है, प्रत्येक दिन आपकी रेगुलर क्लासेस चलेंगी, वीकली आपकी टेस्ट होगा। इस और ये जो ऑफर है आपका, ये सिर्फ और सिर्फ पंद्रह जनवरी तक ही अवेलेबल है। ठीक, जो भी स्टूडेंट इनरोल करना चाहते हैं तो आपको डिस्प्ले पर दिया हुआ नंबर पर आप कांटेक्ट करके हमसे संपूर्ण जानकारी और ऐप का लिंक ले सकते हैं। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में, आपके बोथ मोड में, और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में, बाई लैंग्वेज में आपको पढ़ाया जाएगा और बोथ आपका ऑफ़र दोनों में है। लिमिटेड ऑफ़र अभी पंद्रह जनवरी तक है, आप इसको इनरोल कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए बिहार लोक सेवा आयोग पटना, ये डेट आप आठ जनवरी 2024 का है। ठीक है, सेवा में कृषि विभाग बिहार पटना। ठीक है, अब नीचे आइए, कुल पदों की संख्या इसमें यहाँ पर देख सकते हैं आप, कुल पदों की संख्या आठ सौ छाछठ है। ठीक है, अब इसमें वर्गीकृत हैं पदों की संख्या, कौन कौन से पद हैं, नीचे आइए आपको दिखाते हैं पीडीएफ के माध्यम से। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अनारक्षित का मतलब यूआर, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर ईडब्ल्यूएस, और टोटल यहाँ पर पदों की संख्या एक सौ पचपन है। ठीक है, टोटल पदों की संख्या यहाँ पर देख सकते हैं वन फिफ्टी फाइव है। क्लियर। अब यहाँ पर देखिए पोस्ट कौन से हैं, अनुमंडल कृषि पदाधिकारी, उप परियोजना निदेशक, ये आत्मा के अंतर्गत काम करेंगे। ठीक है, आत्मा एटीएम में जिसको बोला जाता है। ठीक है, अब आगे देखेंगे अनुमंडल कृषि पदाधिकारी, परियोजना निदेशक, सहायक निदेशक एवं समकक्ष। ठीक है, जनरल में कोटिवार की संख्या twenty one percent, thirty five percent इसमें 21 सीट है।
उसके बाद फिर थर्टी फाइव में यहाँ पर देखेंगे थर्टी फाइव परसेंट साफ साफ लिखा है महिलाओं के लिए थर्टी फाइव परसेंट आरक्षित पदों की संख्या सात है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट है अनुसूचित जाति में थर्टी नाइन पोस्ट हैं और कोटिवार की संख्या थर्टी नाइन है। महिलाओं के लिए थर्टी फाइव परसेंट रिजर्वेशन को देखते हुए चौदह सीट इनके लिए है। ठीक है, अब इसमें कोटिवार रिक्त की संख्या अनुसूचित जनजाति में चार सीटें हैं, फिर थर्टी फाइव परसेंट आरक्षण को देखते हुए एक सीट महिलाओं के लिए रिजर्व है, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। क्लियर। अब कोटिवार रिक्त की संख्या अत्यंत पिछड़ा वर्ग में देखेंगे इकतालीस है और चौदह फीमेल की है। फिर पिछड़ा वर्ग में देखेंगे चौंतीस सीट है और बारह सीट फीमेल के लिए। अब ई डब्ल्यू एस में आएंगे तो सोलह सीट ऑल ओवर के लिए और छः सीट रिजर्वेशन महिलाओं के लिए। टोटल आपकी वन फिफ्टी फाइव सीटें क्लियर हो गई। ठीक है, अब इस प्रकार से इसका पीडीएफ हमने आपके टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है, वहां से जाकर विजिट कर सकते हैं। ठीक है, बिहार कृषि सेवा कोटि टू में कृषि अभियंत्रण एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग के लिए सहायक निदेशक एक पोस्ट है जनरल में और तीन पोस्ट है ऑल ओवर में। एक इसमें देखिए अनुसूचित जाति में तीन पोस्ट हैं और एक पोस्ट महिलाओं के लिए है। फिर अनुसूचित जनजाति में एक सीट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग में आठ सीट फीमेल के मेल के लिए और फीमेल के लिए आपकी तीन सीट। ठीक है, चार सीट पिछड़ा वर्ग और एक सीट फीमेल के लिए, टोटल आपकी उन्नीस सीट है। अब इसको थोड़ा सा अगर डिफाइन करेंगे तो काफ़ी लंबा चला जाएगा। ठीक है, अब थोड़ा सा हम स्पीडली चलते हैं। यहाँ पर देखिए सहायक निदेशक पौध संरक्षण विभाग में आपकी ऑल ओवर ग्यारह सीट है। ठीक है, इसके बाद बिहार कृषि अधीनस्थ सेवा कोटि वन सस्य प्रखंड कृषि पदाधिकारी एवं समकक्ष है। टोटल आपकी जो पदों की संख्या हो रही है ये आठ सौ छाछठ पद हो रही है। ठीक है, आठ सौ छाछठ ये और बाकी ये। ठीक है, अब शैक्षणिक योग्यता की बात कर लेते हैं। तो शैक्षणिक योग्यता में देखिए अनुमंडल कृषि पदाधिकारी एवं उप निदे उप परियोजना निदेशक, सहायक निदेशक के लिए क्या यहाँ पर साफ साफ लिखा है। देखिए, shall be degree in bachelor in agriculture science from any recognised agricultural university institute, central university, agriculture faculty. ठीक है, कहने का तात्पर्य ये है कि साफ साफ हिंदी में नीचे दिया हुआ है, कृषि विज्ञान में स्नातक की डिग्री एवं अंतर्गत डिग्री के अंतर्गत अन्य संबंधित संवर्गीय विषय के स्नातक की डिग्री मान्य नहीं होगी। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ कह रहा है यहाँ पर बीएससी एजी या बीएससी ऑनर्स एजी आपका होना चाहिए, बीएससी हॉर्टिकल्चर, फॉरेस्ट्री, फिशरीज या अन्य कोई भी अगर आता है तो इसमें एप्लीकेशन के लिए दावेदारी नहीं कर सकता है। ठीक है, क्लियर हो गई। अब इसमें देखिए agriculture इंजीनियरिंग में क्या कह रहा है, मान्यता प्राप्त कृषि विश्वविद्यालय से या किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी से या किसी इंस्टीट्यूट से कृषि अभियंत्रण में स्नातक की डिग्री agriculture इंजीनियरिंग जिसने स्टूडेंट ने किया है उसके लिए ये है स्पेशल पोस्ट, ठीक है। अब फिर पौध संरक्षण प्लांट प्रोटेक्शन में इसमें देखेंगे तो इसमें मान्यता प्राप्त कृषि विश्वविद्यालय कृषि संकाय से इलेक्टिव प्लांट प्रोटेक्शन के साथ स्नातक की डिग्री हो, मतलब इलेक्टिव में आपको प्लांट प्रोटेक्शन सब्जेक्ट आपने पढ़ा हो, ठीक है। अब आगे प्रखंड कृषि पदाधिकारी एवं उसके समकक्ष देखेंगे तो इसमें भी सिर्फ और सिर्फ बीएससी एजी मांगा है, ठीक है, क्लियर हो गई। अब age limit की बात कर लेते हैं तो age limit देखिए यहाँ पर उम्र सीमा 1 अगस्त 2023 को न्यूनतम 21 ईयर आपके कंप्लीट होने चाहिए, इक्कीस वर्ष कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। 37 वर्ष अनारक्षित पुरुष के लिए, ठीक है। और पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला के लिए 40 वर्ष तथा अनुसूचित जनजाति और अनुसूचित जनजाति पुरुष व महिला के लिए 42 वर्ष, ठीक है। बाकी जो लोग एज रिलैक्सेशन वाले हैं वो अपना पढ़ लेंगे। क्लियर हो गई। अब थोड़ा सा हम नीचे चलते हैं प्रश्न पत्र की तरफ। तो यहाँ पर देखिए चयन प्रक्रिया, आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार। साक्षात्कार का मतलब होता है सीधी सीधी interview, मौखिक परीक्षा के आधार पर, ठीक है। फर्स्ट इसमें पढ़िए, लिखित परीक्षा 3 विषयों की ही होगी, ठीक है, जिसमें सामान्य हिंदी 100 अंक का होगा, सामान्य ज्ञान 100 अंक का होगा एवं संबंधित विषय आप जिस से ग्रेजुएशन या स्नातक किए हैं उसके परिप्रेक्ष्य में आपका 200 अंक का बनेगा, ठीक है। 400 अंक का होगा, ठीक है। विषयों के नाम, पूर्णांक, परीक्षा एवं निम्नलिखित अनुसार होंगे, नीचे दिया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें देखिए सामान्य हिंदी, सामान्य हिंदी का एक प्रश्न पत्र हो गया 100 अंक का, हाईएस्ट मैक्सिमम मार्क 100 पूर्णांक, ठीक है। प्रश्नों की संख्या 100 होगी, 2 घंटे का पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, ठीक है। अब आगे यहाँ पर पढ़ सकते हैं विज्ञापन 2024 से इतने से इतने तक के लिए हिंदी तथा सामान्य ज्ञान का पाठ्यक्रम वही होगा जो बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा अभी जो सिलेबस आपकी अगले वीडियो में हम डिस्कस करके आपको पूरा अच्छे से क्लियर कर देंगे सिलेबस क्या क्या है। अभी थोड़ा सा बेसिक जानकारी आप ले लीजिए, ठीक है। फिर जनरल नॉलेज में सेम प्रोसेस, 100 अंक का 100 प्रश्न, 2 घंटा ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। अब आपका जो डोमेन मेन सब्जेक्ट है, ठीक है, जो आपने यहाँ पर देखा 400 अंक के पहले 200 अंक संबंधित विषय, ये आपका रहा संबंधित विषय। आप जिस डिपार्टमेंट से अप्लाई करेंगे उस डिपार्टमेंट से आपका प्रश्न उसी अनुसार रखा जाएगा, ठीक है। चलिए बिहार कृषि सेवा सस्य एग्रोनॉमी, सस्य विज्ञान या एग्रोनॉमी आप कह सकते हैं। प्रश्न पत्र वन दो सौ अंक, दो सौ पूर्णांक का होगा, सौ क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर दो नंबर का हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पर देखिए दो सौ अंक का सेकेंड पेपर होगा, agriculture का ही पेपर होगा, सौ अंक का, सौ क्वेश्चन का होगा और दो सौ पूर्णांक का, ठीक है। ये भी दो घंटे का होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा। कहने का तात्पर्य ये है कि एक पेपर होगा, टोटल आपका ये कितना हो रहा है पूर्णांक आप यहाँ देखेंगे तो यहाँ पर दो सौ, दो चार सौ, ठीक, पाँच सौ, छः सौ, छः सौ हो रहा है, ठीक है। अब ऊपर आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पर तो चार सौ अंक का दिया हुआ है, तो यहाँ पर संबंधित विषय लिखा है भाई, संबंधित विषय दो पत्र लिखा है, इसलिए आपका चार सौ अंक हो रहा है, ठीक है। टोटल यहाँ पर आपका बन रहा है छः सौ अंक, लेकिन छः सौ अंक का क्या पूर्णांक बनेगा, आइए आगे डिक्लेयर करते हैं, ठीक है। अब इसमें agriculture इंजीनियरिंग में देख लेंगे तो जो आपका जीएस का पेपर, ठीक है, जीके का पेपर और हिंदी का पेपर, ये दोनों पेपर आपके होंगे दो सौ अंक के, ठीक है। अब यहाँ पर फिर आपका दो चार सौ अंक का agriculture इंजीनियरिंग से आपका ऑब्जेक्टिव टाइप दो सौ क्वेश्चन होंगे, ठीक है, और दो घंटे का, चार घंटे का टोटल पेपर होगा, ठीक है। सेम आपका जो पेपर सेकंड है agriculture का डोमेन, इसमें प्लांट प्रोटेक्शन देखेंगे तो प्रश्न पत्र वन और द्वितीय दो दो सौ पूर्णांक, चार सौ पूर्णांक के ये हो गए, फिर सौ सौ अंक के ये होंगे, सेम पैटर्न, ऑब्जेक्टिव और सेम टाइम, ठीक है। फिर आगे कृषि विज्ञान में agriculture में देखेंगे प्रश्न पत्र फर्स्ट और सेकंड दो दो सौ मार्क के, फिर दो सौ क्वेश्चन चार घंटे में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, ठीक है। अब नीचे थोड़ा सा देख लीजिए, यहीं पर जो चीज़ है क्लियरफाई आपको कर दिया जा रहा है। उक्त यहाँ पर नोट करके दे दिया है, उक्त प्रतियोगिता परीक्षा में सौ अंक का हिंदी विषय में उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। मतलब आपने बीएससी में पढ़ा होगा non credit, non gradial course, ठीक है, नॉन ग्रेडियल कोर्स, उसमें लेकिन आपको क्वालिफाई करना होता था। सेम प्रोसेस यहाँ भी, ये भी यहाँ पर हिंदी को नॉन ग्रेडियल के रूप में लिया गया है, लेकिन यहाँ पर देखिए किंतु प्राप्तांक की गणना मेधा सूची बनाने में प्रयोजनार्थ नहीं की जाएगी। मतलब जो ऑल ओवर आपका कट ऑफ बनेगा उसमें इसमें हिंदी को नहीं इंक्लूड किया जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, सामान्य हिंदी विषय में तीस अंक न्यूनतम योग्यता प्रदायी अंक होगा, तीस नंबर आपको लाना अनिवार्य है। मतलब सौ नंबर में आपको ऑल ओवर तीस मार्क गेन करना अनिवार्य है, तभी आपको ये क्लियर होगा, ठीक है। अब आगे बढ़िए, अब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर देखिए साफ साफ लिखा है, लिखित परीक्षा में सफल उम्मीदवारों को पचास अंक का मौखिक परीक्षा होगा, मतलब जो interview होगा वो पचास अंक का होगा। अब आपका पूरा फाइनल कट ऑफ यहाँ पर हम चलिए क्लियर करते हैं। देखिए सौ हिंदी को काट दीजिए आप, इसको ख़त्म करिए। फिर इसके बाद हिंदी ख़त्म हो गई जब आपकी, जब आपकी हिंदी ख़त्म हो गई तो इसमें 100 नंबर का जनरल नॉलेज आ गया, फिर 200 नंबर का आपका ए जी वन आ गया, ए जी वन, और ये आपका जी, जी एस हो गया, जनरल साइंस, ठीक है। फिर 200 मार्क का ए जी सेकेंड आ गया, ए जी सेकेंड पेपर, ठीक है। टोटल कितना बना आपका 500, क्लियर हो गया। अब इसके बाद इसमें प्लस आपको 50 अंक जोड़ना होगा, ठीक है। ये किसका है? ये आपका interview के लिए है, मौखिक परीक्षा के लिए। तो टोटल आपका जो बन रहा है ये कितना बन रहा है? टोटल आपका 550 ऑल ओवर मार्क में आपका कट ऑफ बनेगा, ठीक है। क्लियर हो गई। अब आगे देखिए, चयन के लिए अंकों की अधिमानता का निर्धारण कितना होना चाहिए, ठीक है। लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार में प्राप्त अंकों की अधिमानता 75 अंक आपके लाने अनिवार्य हो, ठीक है। बिहार सरकार में संविदा के आधार पर समान पद पर किए गए कार्यावधि की अधिमानता 25 अंक, ठीक है। अब इसमें कह रहा है मिनिमम आपको 75 मार्क लाने अनिवार्य हैं, तभी आपका सिलेक्शन होगा, अन्यथा आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ठीक है। अब आगे देखिए, यहाँ पर नीचे क्लियर दे दिया है ना, क्लियर कर दिया। यहाँ पर टोटल कुल पूर्णांक 550 का है, वही हमने यहाँ पर क्लियर कर दिया है। बाकी आपको यहाँ पर कोड दिया हुआ है और बाकी आप लोग अपना जो भी है ऑनलाइन आवेदन प्रोसेस इसमें आपका किस बेसिस पे होगा एप्लीकेशन आवेदन, तो ये आपका ऑनलाइन सिर्फ और सिर्फ एप्लीकेशन आवेदन ऑनलाइन होगा। और उसके बाद फिर जो भी आपको समस्या होगी तो आप हमें नब्बे छब्बीस संतानवे अड़तालीस इकतालीस नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। जो भी कोर्स है बिल्कुल आपको न्यूनतम फीस में दे दिया जाएगा, ठीक है। तो चलिए आप लोग आगे की तैयारी कीजिए और ढेर सारी शुभकामनाएं। अगले वीडियो में हम लोग सिलेबस के बारे में डीपली चर्चा करके आपको कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।